हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से नए व्लॉग में। दोस्तों आज हूं मैं Chhatrapati Shivaji Maharaj international airport terminal two Mumbai में। तो दोस्तों यहाँ से मेरी डोमेस्टिक फ़्लाइट है terminal 2 के लिए। इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ terminal 2 से पहली बार आपकी फ़्लाइट है, कहाँ पर चेक इन काउंटर अवेलेबल है, सिक्योरिटी एरिया कहाँ पर है और आपका कौन सा लाउंज है और कहाँ पर अवेलेबल है, सारी डिटेल दूंगा इस वीडियो में, पूरा वॉक अराउंड। और मेरी भी पहली बार फ़्लाइट थी तो दोस्तों बताने जा रहा हूँ, जैसे ही आप किसी भी गेट से एंट्री करते हैं terminal 2 में डिपार्चर में, तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको इतना बड़ा स्क्रीन मिल जाने वाला है जिसके अंदर आपकी चाहे इंटरनेशनल फ़्लाइट हो या डोमेस्टिक सारी डिटेल दी हुई है। सबसे पहले आपका फ़्लाइट का लोगो है, फ़्लाइट नंबर है, उसके बाद आपका फ़्लाइट टाइमिंग और आप कहां पर travel कर रहे हैं और कौन सी रो में यानी कि कौन से ब्लॉक में आपके काउंटर चल रहे हैं, सारी डिटेल दी हुई है। अभी मैं आगे बढ़ के आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो काउंटर अवेलेबल है terminal 2 पे Mumbai में, ए से लेके पी तक काउंटर अवेलेबल है। अल्फ़ाबेटिकली आप देख सकते हैं एच जे के काउंटर हमारे सामने है और ये L M N O P तक काउंटर अवेलेबल है। और दोस्तों ख़ास बात ये है, हर पिलर के अंदर आप एक स्क्रीन देख रहे होंगे। इस स्क्रीन में आपको पता चलेगा कि इस रो के अंदर जाके कौन-कौन सी एयरलाइन के काउंटर ओपन हो चुके हैं और कौन सी एयरलाइन के काउंटर चल रहे हैं। हमारे सामने था के काउंटर, तो यहाँ पर इस स्क्रीन में डिस्प्ले था मलेशियन एयरलाइन के काउंटर यहाँ पर चल रहे हैं। हमारी डोमेस्टिक फ्लाइट थी, बट दोस्तों आपके लिए मैं दिखाने जा रहा हूँ, ये है मलेशियन एयरलाइन के काउंटर राइट हैंड साइड पर। यहाँ पर सारे पैसेंजर जो इंटरनेशनल जा रहे हैं मलेशियन एयरलाइन से, वो अपना लगेज चेक इन करा रहे हैं। यहाँ से उनका बोर्डिंग पास बन रहा है और फिर जैसे ही बोर्डिंग पास बन जाता है तो हम फिर आगे की तरफ चले जाते हैं। काउंटर के पीछे निकल के हम इस एरिया में आ जाते हैं और आप देख सकते हैं बड़ा ही प्यारा एयरपोर्ट है और मेरी नाइट की फ़्लाइट थी, बहुत ही प्यारा इंटीरियर है terminal 2 Mumbai airport का। और जैसे ही आप राइट हैंड साइड पे देखेंगे, अगर आपको कोई करेंसी एक्सचेंज वगैरह करानी है तो सामने मनी एक्सचेंज इंडसलैंड बैंक का एटीएम भी आपको यहाँ मिल जाने वाला है। दोस्तों जैसे ही सब लोग पीछे निकलते हैं तो सभी के लिए एक कॉमन एरिया है, Security hold area S H A जिसे बोलते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पर आना पड़ेगा। और दोस्तों सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये सब ऑटोमेटेड है, यहाँ पर कोई सी I S F या कोई पर्सनल नहीं खड़ा हुआ है एयरपोर्ट का कोई भी अधिकारी। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका बोर्डिंग पास निकालना है, डोमेस्टिक या इंटरनेशनल जो भी फ्लाइट है, और आपको बोर्डिंग पास पर बने हुए बार कोड को यहाँ स्कैन करना है, चाहे वो आपके मोबाइल में हो या फिर आपके पास फिजिकल कॉपी हो बोर्डिंग पास की, या फिर आपके पास प्रिंट आउट निकला हो बोर्डिंग पास का। स्कैन करने के बाद जो भी डोमेस्टिक या इंटरनेशनल पैसेंजर सभी लोग जा रहे हैं, पहले इस एरिया में आते हैं अपना सिक्योरिटी कराने के लिए। दोस्तों दिल्ली के अंदर जो टर्मिनल 3 एयरपोर्ट है उसमें अगर आप इंटरनेशनल फ्लाइट लेते हैं तो पहले आप इमिग्रेशन करते हैं, उसके बाद आप सिक्योरिटी एरिया में जाते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर आपको चाहे डोमेस्टिक फ़्लाइट ले रहे हैं Mumbai के अंदर terminal 2 से या इंटरनेशनल, पहले आपको सिक्योरिटी करना है, उसके बाद डाइवर्जन है इंटरनेशनल पैसेंजर के लिए और डोमेस्टिक पैसेंजर के लिए अलग। तो दोस्तों यहाँ मैं आ गया हूँ सिक्योरिटी एरिया में, मैंने अपनी सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम, बेल्ट वगैरह सब रख दिया है।
और मैंने अभी अपना सिक्योरिटी कर ली। दोस्तों अब यहाँ से डाइवर्जन है, जो लोग डोमेस्टिक जा रहे हैं यहाँ पर डिस्प्ले है, देख सकते हैं डोमेस्टिक पैसेंजर के लिए फिर से इस ऑटोमेटिक गेट से नीचे जाना है। और जो लोग इंटरनेशनल जा रहे हैं ये आप सामने देख सकते हैं ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के काउंटर बने हुए हैं। फिर से आपको अपना बोर्डिंग पास यहाँ पर स्कैन करके अंदर जाना है इमिग्रेशन काउंटर पर। और डोमेस्टिक पैसेंजर के लिए आपको राइट हैंड साइड पे यहाँ पर जगह बनी हुई है, फिर से मैं दिखा देता हूँ, डिस्प्ले पे मेंशन है कि डोमेस्टिक डिपार्चर ओनली। यहाँ से फिर से आपको अपना बोर्डिंग पास का बार कोड आपको यहाँ पर स्कैन कराना होगा और ये ऑटोमेटिक गेट आपके ओपन हो जाएंगे। तो जल्दी से हम अपना बोर्डिंग पास निकालते हैं, उसका बार कोड यहाँ पर फिर से डिस्प्ले करते हैं और आप देख सकते हैं गेट ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हमें जो डायरेक्शन दी हुई है स्ट्रेट जाना है सामने। तो दोस्तों अभी आगे जब हम जाएंगे फिर से वहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन की हुई हैं, सब जगह डायरेक्शन दी हुई है। ऑल पैसेंजर, डोमेस्टिक पैसेंजर के लिए यहाँ से आप एलिवेटर से भी जा सकते हैं और लिफ्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें तो ये एयरपोर्ट एक्सप्लोर करना था और आपको दिखाना था कि कौन सी चीज़ कहाँ पर अवेलेबल है। हम एलिवेटर से अभी नीचे जाते हैं और यहाँ पर सारे डोमेस्टिक फ़्लाइट के लिए गेट अवेलेबल है। बहुत बड़ा रिटेल एरिया है और सामने ही जैसे ही एलिवेटर से आप आएंगे, एस्केलेटर से आप आएंगे, इन्फॉर्मेशन डेस्क मिल जाने वाली है। यहाँ पर आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कहाँ पर लाउंज है और कौन सा गेट कितनी दूर है, रिटेल एरिया में कौन-कौन से आउटलेट हैं और बग्गी सर्विस कहाँ पर अवेलेबल है। दोस्तों ये जो पिलर है यहाँ पर ये बग्गी सर्विस का पॉइंट है। तो अगर आपके साथ कोई पैसेंजर है जो नहीं चल पाते हैं ज़्यादा, तो वो लोग यहाँ वेट कर लें, यहाँ पर बग्गी चक्कर लगाती रहती है। जैसे आप देख सकते हैं पैसेंजर बग्गी पे बैठ चुके हैं और ये बग्गी अब आपको आपके गेट तक ले जाकर छोड़ देगी। अगर आपके पास टाइम है तो यहाँ पर आप शॉपिंग का भी मज़ा ले सकते हैं। Airport lounge, food court, smoking room, toilet, सारी डायरेक्शन आपको मेंशन है डिस्प्ले के ऊपर। आप ये फॉलो करके जहाँ भी आप जाना चाहते हैं एयरपोर्ट पर जा सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है यहाँ पर आप शॉपिंग का भी मज़ा ले सकते हैं। तो दोस्तों हमारे पास टाइम कम था तो हमें सीधा डायरेक्ट गेट पर जाना था। हमारा गेट नंबर फोर्टी बी था। तो दोस्तों मैंने बग्गी नहीं ली क्योंकि मुझे एक्सप्लोर भी करना था ये एयरपोर्ट और बहुत ही प्यारा इंटीरियर है, दोबारा से मैं बताना चाहूँगा। अब आप ये दोबारा से डायरेक्शन देखें, गेट नंबर फोर्टी से फोर्टी फाइव आपको लेफ्ट हैंड साइड पे पड़ेगा। तो मैं यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड पर मुड़ गया और मेरा गेट जो था लास्ट था, तो मैं फिर भी वॉक करके गया। हालांकि मेरी फ़्लाइट में टाइम नहीं था, मुझे लग रहा था कि मेरा जाने से पहले मेरी फ़्लाइट का बोर्डिंग शुरू हो जाएगा, बट मैं वॉक करके आगे गया ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि यहाँ पर लाउंज, बग्गी सर्विस और रिटेल एरिया में कौन-कौन सी शॉप अवेलेबल है और गेट के लिए आप कैसे डायरेक्शन देख के खुद से जा सकते हैं। तो दोबारा से एक डिस्प्ले हमारे सामने आया दोस्तों, ये देख सकते हैं, इस पर फिर से मेंशन है gate number forty to forty five left hand side. तो दोस्तों यहाँ हम जैसे ही मुड़ते हैं आप सामने देख सकते हैं स्टार बक्स भी अवेलेबल है। अगर आप कॉफ़ी का और हल्के फुल्के स्नैक्स का मज़ा लेना चाहते हैं तो आप यहाँ जा सकते हैं।
आपकी फ़्लाइट में एक या दो घंटे हैं अभी फ़्लाइट डिपार्चर में और आप Security करके अंदर आ चुके हैं और अगर इंटरनेशनल फ़्लाइट है, आप इमिग्रेशन करके अंदर आ चुके हैं तो इन सब आउटलेट का और शॉपिंग का आप मज़ा ले सकते हैं। दोस्तों, अब दिखाना चाहूँगा आपका जो लाउंज अवेलेबल है, डोमेस्टिक में आपका अडानी लाउंज है, लॉयल्टी पास अवेलेबल है। यहाँ पर हम ज़्यादा बात नहीं कर पाए, सिर्फ मैंने आपको दिखा दिया कहाँ पर अवेलेबल है। जब आप गेट नंबर 40 से 45 की तरफ जाएंगे तो आप लाउंज के लिए जा सकते हैं। और हमारी फ़्लाइट में ज़्यादा टाइम नहीं था तो लाउंज में मेरी ज़्यादा बात नहीं हुई। आप फिर से डायरेक्शन देख सकते हैं, गेट नंबर 40 टू 45। काफ़ी वॉक करना पड़ा यहाँ पर भी। मैंने जैसा आपको बताया टर्मिनल 3 की तरह ये भी काफ़ी बड़ा एयरपोर्ट है। और सबसे बड़ी बात है ये एयरपोर्ट जो दिल्ली में टर्मिनल 3 है उसके बाद बना है, तो यहाँ का इंटीरियर और डेकोरेशन बहुत ही प्यारी है, लाइटिंग हर चीज़ का बहुत ख्याल रखा गया है और सारी चीज़ें बहुत ऑटोमेटेड। टर्मिनल 3 दिल्ली एयरपोर्ट पर आपने देखा होगा जगह जगह सी एस एफ आपके बोर्डिंग पास चेक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपका टर्मिनल एंट्री के टाइम आपका टिकट चेक होता है, उसके बाद बोर्डिंग पास लेने के बाद आपने देखा Security एरिया में सिर्फ मुझे बोर्डिंग पास स्कैन कराना पड़ा और उसके बाद वहाँ पर कोई सी एस एफ अवेलेबल नहीं था। उसके बाद भी डोमेस्टिक फ़्लाइट जाने के लिए अंदर दोबारा से एक ऑटोमेटेड गेट पे मैंने अपना बार कोड स्कैन कराया और बहुत ईजीली और आसानी से मैं कितना अंदर आ गया 43 पे। और मेरा जो गेट है बिल्कुल लास्ट वाला है, बट उसके बीच में जो जो चीज़ें आ रही हैं मैं आपको बताता जा रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी भी फिर से डायरेक्शन है, गेट नंबर 40, 42 आ गया। अब आप देख सकते हैं बीच में आप देख सकते हैं गेट तक जाते हुए ये इतनी प्यारी आर्ट लगी हुई थी एक वॉल के ऊपर। इसमें आपको दिखाई देगा हमारा इंडिया का कल्चर, यहाँ पर पहले किस तरीके से रथ बनाए जाते थे और बैल किस तरीके से उसको खींचते थे। ये दो दो रथ नीचे रखे हुए हैं यहाँ पर। दोस्तों मैंने सोचा कि एक फ़ोटो भी क्लिक करा लिया जाए, तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक और पैसेंजर की सहायता से एक फ़ोटो भी क्लिक करा लिया। तो काफ़ी ही प्यारा डेकोरेशन है, इंटीरियर बहुत अच्छा है। तो दोस्तों गेट काफ़ी दूर था तो मैंने सोचा यहाँ से मैं एस्केलेटर से चला जाता हूँ। यहाँ पर जो ये लाइट लगाई गई है ये मुझे बड़ी ही प्यारी लगी, आप भी देख सकते हैं। और दोस्तों जैसे ही हम एस्केलेटर से आगे जाते हैं, अगर आप गेट तक जा रहे हैं और फिर से आपको कुछ खाना पीना है या आपको लगता है कि कुछ आप टेक अवे कर सकते हैं फ़्लाइट में, तो बीच में आपको आउटलेट मिल जाने वाले हैं, जैसे बेकर स्ट्रीट। कोई बच्चे के लिए टॉयज़ वगैरह लेना है तो यहाँ पर हैमलेज स्टोर भी अवेलेबल है। तो अभी हम पहुँचे हैं गेट नंबर 41 पर। यहाँ पर अभी दूसरी एयरलाइन की बोर्डिंग चल रही है और मेरा गेट बिल्कुल लास्ट में था 40। मुझे लग रहा है कि मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ और मैं बिल्कुल लास्ट में पहुँचूँगा बोर्डिंग के। तो अभी गेट नंबर 40 पे जाके देखते हैं क्या सिचुएशन है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर पैसेंजर बैठे हुए हैं, शायद अभी बोर्डिंग शुरू नहीं हुई है, बोर्डिंग थोड़ा सा लेट है। मैं आगे जाके चेक कर लेता हूँ। दोस्तों चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की वीडियो के लिए। terminal 2 से mumbai में आपकी अगर पहली बार फ्लाइट है, इस वीडियो को ज़रूर देखें। कोई भी परेशानी हो कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अभी हमारी बोर्डिंग शुरू होने वाली है और एक घंटा चालीस मिनट में हम दिल्ली में पहुंचेंगे terminal 2 एयरपोर्ट पर। और अभी सभी पैसेंजर बोर्डिंग के लिए खड़े हुए हैं, हम भी यहाँ पर लाइन में खड़े हुए हैं बोर्डिंग कराने के लिए। बोर्डिंग कराने के बाद हम अंदर आ जाते हैं इस कॉरिडोर में और यहाँ से हम जाकर फ्लाइट में बैठने वाले हैं। थोड़ा सा रश है फ्लाइट में बैठने के लिए, पैसेंजर अभी वेट कर रहे हैं। और जैसे ही हम अंदर आते हैं तो दोस्तों अंदर का नज़ारा कुछ इस तरीके का है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा।